What's up everyone, welcome back to the channel. Guys, today is Saturday और आज का दिन हमने रखा है रिव्यू करने के लिए, रिकैप करने के लिए कि हमारे इस 100 डेज Commerce Pro series जो हमने क्लास 11th के लिए चलाई है, इसके अंदर हमने पिछले वीक में क्या-क्या किया है और आने वाले वीक में हम क्या-क्या करने वाले हैं उसका शेड्यूल आपको दे देने वाला हूं। तो बहुत शानदार वीडियो रहेगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सभी लोग कॉपी पेन लेके आओ, नोट कर लेना अपने पास क्या-क्या हमें अगले हफ्ते में करना है और फिर इसको बहुत बढ़िया तरीके से कंप्लीट करेंगे। चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। तो गाइज ये जो 100 डेज Commerce Pro series है, ये आपकी क्लास 11th कॉमर्स जर्नी में एक बहुत बड़ा गेम चेंजर होने वाली है, क्योंकि पूरा डिसिप्लिन्ड वे में जब आप 100 डेज तक पढ़ाई करते हो, जिसमें से 6 दिन ऑलरेडी हो भी चुके हैं, सेवेंथ डे हम लोग मंडे से शुरू करेंगे, तो बहुत ही शानदार तरीके से सारी चीज़ें कंप्लीट होती हैं। जब इतनी शानदार तरीके से सारी चीज़ें कंप्लीट होती हैं तो डिसिप्लिन आता है, डेडिकेशन आता है, कमिटमेंट आता है और हमें लगता है कि हाँ यार, जब एक टीचर हमारे लिए हमारे साथ साथ इतनी सारी चीज़ें कर रहा है तो हमें भी एज स्टूडेंट्स उतने ही मोटिवेशन के साथ पढ़ना चाहिए। और जैसे जैसे आप इस सीरीज में आगे बढ़ोगे ना, यू विल फील कि पता ही नहीं लगा कैसे चीज़ें खत्म हो गई। तो अच्छे तरीके से डेली अटेंडेंस लगाते रहना, अच्छे तरीके से शेड्यूल को फॉलो करते रहना और बढ़िया तरीके से पढ़ते रहना। तो सैटरडेज गाइज हमने रखे हैं रिवीजन के लिए। तो देखो अकाउंट्स में हम लोगों ने 6 क्लासेस पूरी कर ली हैं, जिसके अंदर चैप्टर 1 ऑफ अकाउंट्स हमारा कंप्लीट हो चुका है, chapter number 2 basic accounting terms हमारा कंप्लीट हो चुका है और अकाउंटिंग इक्वेशंस हम लोगों ने प्रैक्टिकल का एक चैप्टर स्टार्ट किया है जो कि अगले वीक में खत्म हो जाएगा। उसकी 2 क्लासेस हो चुकी हैं, तो टोटल 6 क्लासेस आपके पास अकाउंट्स की हो चुकी है। प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, तो आपको बस प्लेलिस्ट में जाना है, अपने सारे के सारे लेक्चर्स को आज रिवाइज करना है। चैप्टर 1 रिवाइज करके याद करके साइड में रख दो, चैप्टर 2 रिवाइज करके याद करके साइड में रख दो, अकाउंटिंग इक्वेशंस एक बार फिर गो थ्रू कर लो, रिवीजन कर लो। अगर मैं इकोनॉमिक्स की बात करूं बच्चे, तो इंट्रोडक्शन हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, उसके साथ साथ हम लोगों ने डिमांड की भी एक क्लासेस कंप्लीट करी है। अब अगले आने वाले वीक में हम क्या करेंगे, उससे पहले आपको ये वाला पोर्शन संडे तक यानी कल शाम तक कंप्लीट कर लेना है। मंडे से तो फिर से हमारा नया वीक शुरू हो जाएगा। जो बच्चे हमें अब ज्वाइन कर रहे हैं, इन बिटवीन दिस ज्वाइन कर रहे हैं, तो भाई 6 छोटे ही क्लासेस हुई हैं अभी, आप जल्दी से आज और कल में कंप्लीट कर लो और फिर मंडे से हमें ज्वाइन करो, इस सीरीज का पार्ट बनो और बहुत शानदार तरीके से पढ़ाई करो। सर नेक्स्ट वीक का क्या शेड्यूल रहने वाला है, देखो यार स्क्रीनशॉट ले लेना। हमने वेडनेसडेज फॉर रिवीजन रखे हैं, And Saturdays for revision रखे हैं क्योंकि मैं समझता हूँ how important is revision. बच्चा अगर आगे बढ़ता जाएगा, पिछला रिवाइज नहीं करेगा तो भूलता चला जाएगा। आपके साथ भी ऐसा होता है ना कि आगे का करते जा रहे हैं, पिछला भूलते जा रहे हैं। क्यों होता है? रिवीजन नहीं होता। तो रिवीजन पे खास ध्यान देना है। इतने सालों से मैं पढ़ा रहा हूँ तो मैं समझता हूँ कैसे हंड्रेड ऑन हंड्रेड आते हैं। मेरे पढ़ाए हुए स्टूडेंट्स के हर साल सौ में से सौ नंबर आते हैं तीनों ही सब्जेक्ट्स में। कैसे आते हैं? क्योंकि मैं समझता हूँ कहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे बेटा देखो, नेक्स्ट वीक में हम क्या करने वाले हैं, मंडे ट्यूसडे में हम अकाउंट्स में अकाउंटिंग इक्वेशन खत्म करेंगे। This is accounting equation, ठीक है, इसको कंप्लीट करेंगे। और बिजनेस स्टडीज का चैप्टर नंबर वन हमारा कंप्लीट हो जाएगा दो क्लासेस में। मैंने इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज में ये चीज़ रखी है इस सीरीज में कि कोई भी चैप्टर हम दो क्लासेस से ज़्यादा में नहीं करेंगे, या तो वन शॉट होगा या फिर मैक्सिमम दो क्लासेस में होगा। अकाउंटेंसी क्योंकि बड़े-बड़े चैप्टर्स होते हैं तो उसमें पार्ट ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज में नहीं होंगे। तो चाहे माइक्रो इकोनॉमिक्स हो, चाहे मैक्रो इकोनॉमिक्स हो, चाहे स्टैटिस्टिक्स हो, चाहे इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, इकोनॉमिक्स में कुछ भी हो, कोई भी चैप्टर दो पार्ट से ज़्यादा में हम नहीं करेंगे, ठीक है। इसके साथ साथ थर्सडे फ्राइडे को, वेडनेसडे को आप ये रिवाइज करना, अकाउंट्स में अकाउंटिंग इक्वेशन अच्छे से रिवाइज करना पूरा का पूरा, और बिजनेस स्टडीज का चैप्टर वन याद करके साइड में रख देना, ठीक है। फिर थर्सडे फ्राइडे हमारे, हम लोग सबसे पहले accounting principles chapter number three है अकाउंट्स का, वो करेंगे। अगर वन शॉट में हो गया तो यहाँ पे मैं नया चैप्टर शुरू करा दूंगा, नहीं हुआ तो यहाँ पे हम अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स ही खत्म करेंगे। तो अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स हम खत्म करेंगे इस वीक में। इकोनॉमिक्स में डिमांड का पार्ट टू आएगा तो डिमांड खत्म हो जाएगा, और उसके साथ कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पार्ट वन बच्चे यहाँ पे आ जाएगा। कंज्यूमर इक्विलिब्रियम अपने आप में बड़ा चैप्टर है, बट काफी सारा पोर्शन इसमें हो जाएगा क्योंकि दो पार्ट्स में हमें करना है। तो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम डिमांड यहाँ पे हो जाएगा। सैटरडे में आपके पास रिवाइज करने के लिए बहुत कुछ होगा अगले हफ्ते। मैं फिर से हाजिर होऊंगा सैटरडे में अगले हफ्ते आपके पास पूरा का पूरा अगले हफ्ते का प्लान लेके। बट आपको यहाँ पे अकाउंट्स में चार चैप्टर होंगे रिवाइज करने के लिए, one two three and accounting equation. BST में आपके पास रिवाइज करने के लिए चैप्टर वन होगा। इको में आपके पास रिवाइज करने के लिए chapter number one two and three होंगे। तो काफी सारा काम बढ़ जाएगा, इसलिए अब जैसे जैसे वीक आगे बढ़ेगा तो रिवीजन का इंपॉर्टेंस बढ़ता चला जाएगा बच्चों। तो इसकी इंपॉर्टेंस को समझना, शानदार तरीके से पढ़ाई करना और इसी तरीके से आगे बढ़ते रहना। I hope आप लोगों को शेड्यूल समझ में आ रहा है और ये सीरीज आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो रही है। उसके साथ साथ बेटा जितने भी स्टूडेंट्स मुझे टैग करते हैं स्टोरीज पे, इंस्टाग्राम पे, स्नैपचैट पे टैग करते हैं, तो गाइज प्लीज डे जरूर मेंशन करा करो कि कौन सा day, day six of hundred days खत्म या डे सेवन ऑफ हंड्रेड डेज खत्म। इस तरीके से जब आप स्टोरीज लगाओगे तो एक तो आपको भी डिसिप्लिन रहेगा कि हाँ यार मैं भी अच्छे तरीके से पढ़ाई कर रहा हूँ या कर रही हूँ, और उसके साथ साथ दूसरे स्टूडेंट्स भी मोटिवेट होंगे क्योंकि मैं रीशेयर करता हूँ। जब मैं रीशेयर करता हूँ तो काफ़ी सारे बच्चे और मोटिवेट होते हैं कि अगर ये बच्चा कर सकता है तो मैं क्यों नहीं। तो हम एक बढ़िया फैमिली की तरीके से सीरीज को पढ़ेंगे और मैं पूरी मेहनत करूंगा आप लोगों के लिए। बस आपको भी मेरे साथ साथ प्रॉमिस करके पढ़ाई करनी है और सौ दिन के बाद खुद को देखना।
पूरा सिलेबस करके बैठे होगे, जब बाकी बच्चे जो उन्होंने नहीं करा वो सोच रहे होंगे क्या करूं कैसे करूं, आपको सब आता होगा। तो बस इसी डेडिकेशन कमिटमेंट के साथ पढ़ना है। 100 डेज सीरीज जब खत्म होगी फिर एक शानदार सीरीज लेके आऊंगा तुम्हारे लिए और, बट पहले इसमें पढ़ाई करो। ऑल राइट, तो आज के लिए रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, अगले हफ्ते का प्लान बहुत इंपॉर्टेंट है। मिलता हूं मैं आप लोगों को नई वीडियोस में on Monday. Thank you so much everyone for joining in. I am gonna see you all super soon. Till then, see ya, take care, bye bye, keep growing and keep glowing.